हम सभी रेस्टोरेंट में कभी न कभी लंच करने, डिनर करने, पार्टी करने जाते ही हैं। तो आप वहाँ पे देखते हैं कि जब आप टेबल पे पहुँचते हैं तो आपके सामने जो है वेटर आ जाता है। तो वेटर को कैसे पता चलता है कि कोई टेबल पे आया है कि वो देखता है कि जो खाली सीट्स थी वो वहाँ पे कोई आकर बैठ गया है, तो वेटर वहाँ पे पहुँच जाता है। क्लियर। उसके बाद फिर वेटर क्या करता है कि आपको मेनू कार्ड देता है और आपसे जो है ऑर्डर लेता है। तो ऑर्डर को क्या करता है, वो नोट डाउन करता है कि आपने पाँच नान मंगाया है, एक पनीर मंगाई है, एक कढ़ाई पनीर मंगाई है, कोई और चीज़ मंगाया, ऑर्डर किया है। तो वो क्या करता है, वो नोट डाउन करता है और फिर वो जो नोट डाउन करता है उसको लेकर जाता है किचन में। किचन में वो चीज़ें बताता है और वहाँ पे किचन में वो चीज़ें बनती हैं। बनने के बाद वेटर को सिग्नल भेजा जाता है कि इंटीमेशन दिया जाता है कि जो ऑर्डर है वो तैयार हो चुका है। तो वेटर फिर आपके टेबल पर लेकर आता है। उसके बाद आप खा रहे होते हो, खा रहे होते हो, फिर बीच में वेटर आता है और पूछता है कि सर आपको और नान चाहिए, फिर वेजिटेबल चाहिए। तो वो कैसे पता चलता है, वो देखता है कि आपका खाना जो है ख़त्म हो रहा है, फिर जो बकेट है बकेट में रोटी ख़त्म हो गई है, फिर सब्ज़ी ख़त्म हो गई है। तो वो आके आपसे दोबारा से पूछता है कि सर और कुछ ऑर्डर करना है, तो आप कहते हो कि हाँ हमें चार रोटी और चाहिए। तो फिर वो चार रोटी रखेगा, वो किचन में बताएगा। किचन में बताने के बाद वहाँ से ऑर्डर तैयार होता है। ऑर्डर फिर वहाँ से वेटर को बताया जाता है कि रोटियाँ तैयार हो गई। फिर वेटर आपके पास लेकर आता है। तो पूरा प्रोसेस यही होता है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, आप ध्यान से देखेंगे समझेंगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि सारी चीज़ें सिग्नल पे डिपेंड कर रही हैं। सीट खाली थी, वहाँ पे कोई आके बैठ गया, वेटर समझ गया कि हाँ यहाँ पे कोई नया कस्टमर आके बैठा है। वहाँ पे जाता है, ऑर्डर लेता है। ऑर्डर लेने के बाद जो किचन है, जो किचन में खाना बनाता है, उसको कैसे पता चला कि उसको क्या बनाना है, तो वेटर ने उसको क्या किया, मेनू बताया कि ये सारी चीज़ें जो है बनानी है। तो किचन में जो है उस चीज़ बन गई। फिर किचन में जब वो चीज़ें बन जाती है तो वेटर को कम्युनिकेट किया जाता है, वेटर को सिग्नल दिया जाता है कि हाँ ये ऑर्डर तैयार हो गया है। फिर वेटर क्या करता है, वो वहाँ पे लाके टेबल पे डिलीवर करता है। क्लियर। तो यही चीज़ क्या है, यहाँ पे सारा प्रोसेस क्या हो रहा है कि सिग्नल यानी कि इन्फॉर्मेशन बेसिस पे चल रहा है। तो kanban में यही चीज़ होता है। kanban में क्या होता है कि यहाँ पे आपको विजुअल सिग्नल दिया जाता है, kanban में विजुअल सिग्नल दिया जाता है। अब दूसरा एग्जांपल लीजिए कि ट्रेन है। तो ट्रेन क्या होती है कि नॉर्मली प्लेटफॉर्म पे आके खड़ी हो गई। तो अब प्लेटफॉर्म पे एक ट्रेन खड़ी हुई है, सपोज की कि प्लेटफॉर्म एक ही प्लेटफॉर्म है वहाँ पे और वहाँ पे एक ट्रेन खड़ी है, तो जो दूसरी ट्रेन होगी वो क्या होगी, उसको रेड सिग्नल देकर कहीं बाहर आउटर पे ही खड़ा कर दिया जाता है। क्लियर। तो सिग्नल देकर दूसरी ट्रेन को बाहर खड़ा कर दिया गया और जैसे ही जो पहली ट्रेन स्टेशन पे प्लेटफॉर्म पे खड़ी है वो जब ट्रेन जाती है तो दूसरी ट्रेन को ग्रीन सिग्नल देकर प्लेटफॉर्म पे बुला दिया जाता है। तो ये क्या है, सिग्नल के जरिए जो है पूरे प्रोसेस को कंट्रोल किया जा रहा है। जो पूरा प्रोसेस है, चाहे वो कोई सा ही प्रोसेस, रेस्टोरेंट में ऑर्डर का प्रोसेस हो, चाहे ट्रेन का रनिंग का प्रोसेस हो, वहाँ पे सब सिग्नल के जरिए जो है कंट्रोल किया जा रहा है। तो इसी तरीके से manufacturing में जो है kanban जो है एक टेक्निक होता है जहाँ पर विजुअल सिग्नल देकर जो है कंट्रोल किया जाता है। तो manufacturing में क्या होता है कि कस्टमर जो है ऑर्डर करता है, कस्टमर ऑर्डर करता है, कंज्यूमर ऑर्डर करता है, तो वहाँ से जो सिग्नल पहुँचता है कहाँ पे, वेयर हाउस में, स्टोरेज में, कि कस्टमर ने ऑर्डर कर लिया, वेयर हाउस से स्टोरेज में अब जो है दस यूनिट कम हो गई, क्यों? क्योंकि दस यूनिट कंज्यूमर ने परचेज कर लिया, तो वेयर हाउस में दस यूनिट कम हो गई। तो ये सिग्नल कहाँ भेजा जाएगा, manufacturing डिपार्टमेंट को, कि दस यूनिट कंज्यूम हो चुकी है। तो मैन्युफैक्चरर क्या करेगा, दस यूनिट और बना देगा। क्लियर।
सिग्नल मिल गया वेयर हाउस से कि 10 यूनिट खत्म हो गई है, तो manufacturing 10 यूनिट और बना देगा, जिससे कि आ, कमी ना हो प्रोडक्ट की। उसके बाद फिर manufacturing डिपार्टमेंट जब 10 यूनिट बन गया तो वहाँ पे रॉ मटेरियल का यूज़ हो गया। 10 यूनिट बनाने में तो रॉ मटेरियल क्या हो गया, खत्म हो गया। तो ये इन्फॉर्मेशन कहाँ भेज दी जाती है, इन्वेंट्री में भेज दी जाती है, जहाँ पे रॉ मटेरियल रखे जाते हैं। तो रॉ मटेरियल जहाँ पे रखे जाते हैं इन्वेंट्री में, वहाँ पर सिग्नल पहुँच गया कि हाँ दस यूनिट manufacturing डिपार्टमेंट में बन चुका है, तो दस यूनिट के लिए रॉ मटेरियल जो चाहिए था वो कंज्यूम हो चुका है, यानी कि वहाँ पर अब रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट है। तो इन्वेंट्री से रॉ मटेरियल manufacturing डिपार्टमेंट में भेज दिया जाता है। अब जो है इन्वेंट्री में रॉ मटेरियल कहाँ चला गया, manufacturing डिपार्टमेंट में चला गया। तो इन्वेंट्री में जो है रॉ मटेरियल क्या हो गया, दस यूनिट का कम हो गया। तो अब इन्वेंट्री क्या करेगी, वो सिग्नल भेज देगी सप्लायर को कि हमारे पास दस यूनिट की जो रॉ मटेरियल होते हैं वो कम हो गए, तो अब जो है सप्लायर दस यूनिट यहाँ पे जो है रॉ मटेरियल भेज देगा। तो इस तरीके से क्या हो रहा है कि जो फ्लो है, जो प्रोसेस है manufacturing का, वो कंटिन्यूसली चलता रहेगा, कहीं पे भी कोई लूप, कोई ब्रेकडाउन नहीं आता है। तो kanban यही होता है। kanban में विजुअल सिग्नल दिया जाता है। अब सिग्नल, अब यहाँ पे जो कंज्यूमर का इन्फॉर्मेशन वेयर हाउस, वेयर हाउस से manufacturing इन्वेंट्री, बहुत सारे तरीके हैं सिग्नल देने के कि आपने फ़ोन करके बता दिया इन्वेंट्री में कि भाई दस यूनिट बना लिया, दस यूनिट का रॉ मटेरियल आप भिजवा दो, क्लियर। तो इसमें क्या होता है कि कभी कभी एरर आ जाता है, कभी आप बताना भूल जाते हो, कभी आप जो है कुछ लिखना भूल गए, इन्फॉर्मेशन देना भूल गए, तो वहाँ पर हम कार्ड सिस्टम यूज़ करते हैं, विजुअल सिस्टम का यूज़ करते हैं। यानी कि आप बताओ चाहे ना बताओ, वो कार्ड आ गया हमारे पास तो हम समझ जाएंगे कि आपके पास रॉ मटेरियल ख़त्म हो गया या फिर कंज्यूमर दस यूनिट लेकर जा चुका है, यानी कि दस यूनिट ट्रांसपोर्टेशन करना है, क्लियर। तो kanban क्या है, kanban एक जापानीज़ वर्ड है, जापानीज़ वर्ड है जहाँ पर कान का मतलब होता है विजुअल और बैन का मतलब होता है कार्ड या फिर बोर्ड। तो यहाँ पे विजुअल कार्ड या फिर विजुअल बोर्ड का यूज़ किया जाता है। तो kanban मीन्स साइन बोर्ड और बिल बोर्ड। जैसे साइन बोर्ड आप जाते हो ना कि साइन बोर्ड लगा होता है कि लेफ्ट टर्न करना है कि राइट टर्न करना है, हॉर्न नहीं बजाना है, रोड पे आप चलते हैं, तो साइन बोर्ड। तो इसी तरीके से manufacturing प्रोसेस जो डिपार्टमेंट होता है वहाँ पे भी साइन बोर्ड का यूज़ किया जाता है प्रोडक्शन प्रोसेस को कंटिन्यू रखने के लिए, क्लियर, ट्रांसपोर्टेशन को कंटिन्यू रखने के लिए वहाँ पे साइन बोर्ड या बिल बोर्ड का यूज़ किया जाता है। तो वो कार्ड होता है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, kanban कहते हैं। तो ये जो kanban का कॉन्सेप्ट है ना, यूके फैक्ट्रीज में नाइनटीन फोर्टीज़ में ही जो है सेकेंड वर्ल्ड वार के टाइम पे टू विन सिस्टम यूज़ होता था, तभी जो है डेवलप हो गया था। लेकिन टोयोटा कंपनी ने जो है यूके में जाकर सुपरमार्केट में स्टडी की, उसके बाद फिर जो है ये kanban system जनरेट किया। तो kanban क्या हो गया, is an inventory control system used in just in time manufacturing to track production and order new shipment of part and material। तो kanban का मेनली जो यूज़ किया जाता है वो manufacturing डिपार्टमेंट में किया जाता है कि manufacturing डिपार्टमेंट में प्रोडक्ट बन रहा है तो उस चक्कर में जो है इन्वेंट्री कहीं ख़त्म ना हो जाए और manufacturing रुक ना जाए, तो इस चीज़ को कंटिन्यूस रखने के लिए, इस चीज़ में प्रोसेस में ब्रेकडाउन ना लाने के लिए kanban system का यूज़ किया गया। तो ये क्या है, एक inventory control टेक्निक है। It is developed by Taiichi Ohno. तो टाइची ओनो ने जो है इस कॉन्सेप्ट को डेवलप किया, जो कि एक इंडस्ट्रियल इंजीनियर थे टोयोटा में। Uses visual cues to prompt the action needed to keep a process flowing. तो इन्होंने क्या किया कि एक विजुअल क्यूज का यूज़ किया, यानी कि विजुअल साइन का, विजुअल कार्ड का यूज़ किया, जिससे कि जो प्रोसेस है manufacturing का वो कंटिन्यूसली चलता रहे, वहाँ पे कोई ब्रेकडाउन ना आए। क्लियर? अब एक एग्जांपल के तौर पे समझते हैं। अब एग्जांपल यहाँ पे हम सिंपल kanban system का लेते हैं, थ्री बिन सिस्टम। तो यहाँ पे क्या होता है कि manufacturing डिपार्टमेंट होता है, manufacturing डिपार्टमेंट इन्वेंट्री से जो है अपना रॉ मटेरियल मंगवाती है और इन्वेंट्री स्टोर में जो रॉ मटेरियल वो कहाँ से आता है, सप्लायर से आता है। क्लियर? तो यहाँ पे हमने क्या किया कि तीन बिन रख दिए और उस बिन, बिन यानी कि डब्बा जो होता है, तो बिन में हमने जो है कार्ड लगा दिया कि हाँ ये आइटम हमें चाहिए, उसमें पूरी डिटेल रख दी गई है। ठीक है, तो बिन के अंदर कार्ड रख दिया जाता है। तो एक बिन जो है वो कहाँ रखा गया है, फैक्ट्री फ्लोर पे, यानी कि जहाँ पे प्रोडक्शन हो रहा है, the initial demand point place of production. तो जहाँ पे प्रोडक्शन हो रहा है वहाँ पे एक बिन रख दिया जाता है। दूसरा बिन रखा जाता है फैक्ट्री स्टोर पे, यानी कि इन्वेंट्री कंट्रोल पॉइंट पे, जहाँ पे रॉ मटेरियल जो है manufacturing डिपार्टमेंट में जाता है जहाँ से, तो वो फैक्ट्री स्टोर हो गया। ठीक है, और तीसरा बिन सप्लायर के पास रख दिया जाता है। तो तीन बिन जो है यहाँ पे रख दिए जाते हैं। The bins usually have a removable card containing the product detail and other relevant information, the classic kanban card. तो बिन में क्या होता है कि रिमूवेबल कार्ड होता है जिसको हम kanban card कहते हैं, जहाँ पे सभी प्रोडक्ट डिटेल और जो अदर रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन चाहिए होती हैं उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन उस कार्ड में लिखी हुई होती हैं। तो जब भी बिन जो है फैक्ट्री फ्लोर पे खाली हो जाता है, अब फिर बिन में क्या है, रॉ मटेरियल है, तो जब उस बिन का जो रॉ मटेरियल खाली हो जाता है, क्यों? क्योंकि उसको manufacturing प्रोसेस में यूज़ हो गया, तो वो बिन खाली हो गया। अब वो बिन जो एम्प्टी बिन होता है उसको kanban, उसमें जो kanban card होता है उसके साथ जो है फैक्ट्री स्टोर पे रिटर्न कर दिया जाता है, यानी कि इन्वेंट्री कंट्रोल पॉइंट पे जहाँ पे रॉ मटेरियल रखा जाता है दूसरे वाले डिपार्टमेंट में। ठीक है, तो वहाँ पे क्या कर दिया जाता है, वापस कर दिया जाता है। तो जो बिन फैक्ट्री फ्लोर पे था जहाँ पे manufacturing होती है, उस फ्लोर पे जो बिन था जब वो खाली हो जाता है तो उस बिन को और कार्ड को कहाँ भेज दिया जाता है, इन्वेंट्री पॉइंट पे, यानी कि फैक्ट्री स्टोर पे। क्लियर? उसके बाद जो फैक्ट्री स्टोर है, जो फैक्ट्री स्टोर है उस बिन को रिप्लेस करेगा जो फुल बिन होगा उससे। The factory store replace the empty bin on the factory floor with the full bin from the factory store which also contains a kanban card. तो जो इन्वेंट्री में ऑलरेडी कुछ वहाँ पे फुल बिन रखे होंगे तो उस फुल बिन को क्या करेगा वो manufacturing डिपार्टमेंट पहुँचा देगा, और जो manufacturing डिपार्टमेंट से एम्प्टी बिन आया था कार्ड के साथ उसको अपने पास रख लेगा। अब वो जो एम्प्टी बिन है जो वहाँ पे इन्वेंट्री स्टोर में एम्प्टी बिन है वो क्या करेगा, factory store sends the empty bin with this kanban kanban card to the supplier. तो kanban card को क्या करेगा, सप्लायर को भेज देगा। जो एम्प्टी बिन होके आया manufacturing डिपार्टमेंट से, खाली डब्बा आया और कार्ड आया, उस खाली डब्बे को और, और कार्ड को जो इन्वेंट्री पॉइंट है वो क्या करेगा, सप्लायर को भेज देगा। अब सप्लायर क्या करेगा, supplier full product bin with kanban card. Supplier जो क्या करेगा, जो फुल प्रोडक्ट बिन होगा और kanban card होगा उसको इन्वेंट्री पॉइंट पे भेज देगा, और जो खाली जो बिन था उसको अपने पास रख लेता है। तो this is the final step in the process. तो the process never runs out of product, works in a closed loop in that it provide the exact amount required. तो यहाँ पे क्या है, जस्ट इन टाइम है। वहाँ पे मैनु जो है कंज्यूमर ने डिमांड किया, manufacturing हो गया, बिन खाली हो गया, रॉ मटेरियल खत्म हो गया, रॉ मटेरियल खत्म हो गया, तो बिन और kanban card क्या हो गया, इन्वेंट्री पॉइंट पे भेज दिया गया, इन्वेंट्री पॉइंट से दूसरा फुल बिन जो है manufacturing डिपार्टमेंट में भेज दिया गया, और जो एम्प्टी बिन था इन्वेंट्री डिपार्टमेंट में उसने सप्लायर को भेज दिया, सप्लायर ने एम्प्टी बिन देखा, सप्लायर ने फुल बिन जो है इन्वेंट्री पॉइंट पे भेज दिया। तो इस तरीके से क्या है, कंटिन्यूस प्रोसेस चलता रहता है। तो एक विजुअल सिग्नल होता है बस, और कुछ नहीं। आप खाली डब्बा देख के समझ जाते हो कि हाँ इसमें भरने की जरूरत है। आप टंकी पे चढ़े, आपके घर में टंकी लगा हुआ है, पानी की टंकी है, आप गए टंकी खोला, देखा कि टंकी में पानी खत्म है, तो आपने देखा कि पानी खत्म है, आप जाते हो मोटर चलाते हो तो पानी भर जाता है। तो सिमिलरली यही प्रोसेस यहाँ पे भी कि आप देखते हो कि manufacturing डिपार्टमेंट में रॉ मटेरियल ख़त्म हो गया है, तो आप तुरंत जो है उसको रिफिल करते रहते हो। तो यहाँ पे बस इस चीज़ को इन्फॉर्मेशन देने के लिए कि हाँ रॉ मटेरियल ख़त्म होने वाला है, तो वहाँ पे एक कार्ड का यूज़ किया जाता है, विजुअल कार्ड का यूज़ किया जाता है। तो that is called kanban. Clear. तो kanban क्या करता है, kanban card signal the need to move material within a production facility और to move material from an outside supplier into the production facility. तो kanban card के जरिए तो ये हुआ कि आपको कब जो है रॉ मटेरियल या फिर जो भी मटेरियल्स हैं उसको फैक्ट्री तक पहुंचाना है, कब सप्लायर को जो है इन्वेंट्री तक पहुंचाना है, वो kanban card के जरिए जो है इन्फॉर्मेशन उनको मिल जाती है। अब बिन में kanban card रखा है, kanban card से पता चल जाएगा कि उसको कौन सा रॉ मटेरियल कौन कितनी क्वांटिटी में सारी चीज़ें कब कितनी पहुंचानी है, वो kanban card में इन्फॉर्मेशन होती है, उसके जरिए बिन को फुल करता है और बिन में दे देता है। बिन क्या है, बिन एक डब्बा है और डब्बे में जो कार्ड होता है उस कार्ड में पता चलता है कि अच्छा इसमें क्या सामान जाना है। क्लियर। तो when received the kanban trigger replacement of the product part और इन्वेंट्री। तो जब भी किसी को kanban card मिले तो उसको समझ, वो समझ जाता है कि हाँ जो है किसी कोई प्रोडक्ट है या फिर कोई पार्ट है फिर कोई इन्वेंट्री है जो कि उसको वहाँ पे पहुँचाना है। तो kanban मिला यानी कि आपका एक्शन शुरू हो गया। क्लियर। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है कि जो kanban system है, जो kanban card है, वो डिमांड ड्राइवन सिस्टम होता है। यहाँ पे बिन खत्म हुआ तो सप्लाई इन्वेंट्री के पास पहुँच गया कि हमें और हमें और रॉ मटेरियल चाहिए। इन्वेंट्री से रॉ मटेरियल आपके पास आ गया, उधर इन्वेंट्री में खत्म हुआ तो इन्वेंट्री से सप्लायर के पास kanban कार्ड कार्ड के जरिए जो है इन्फॉर्मेशन पहुंच गई कि हमारे पास रॉ मटेरियल खत्म है, सप्लायर सप्लाई करे। तो डिमांड ड्राइवन सिस्टम हो गया। अब बात कर लें एडवांटेज की। तो एडवांटेज आप समझ ही गए होंगे अभी तक कि सबसे पहली चीज़ कि reduce inventory and product obsolescence, यानी कि रखे रखे क्या होता है कि आपको जरूरत नहीं पड़ती है तो आप अपने यहाँ पे इन्वेंट्री में बहुत सारा रख लेते हो और manufacturing हो नहीं रही है, तो इस केस में जो प्रोडक्ट होता है, जो इन्वेंट्री होती है वो नष्ट होने लगता है, ख़राब होने लगता है। तो इस चीज़ से आप बचोगे क्योंकि आपको जब जरूरत पड़ रही है तब आप मंगवा रहे हो, तो आपके पास रखा हुआ सामान ख़राब नहीं होगा। रिड्यूस वेस्ट एंड स्क्रैप, कोई भी वेस्टेज नहीं होगी, कोई भी स्क्रैप नहीं आएगा। नो ब्रेकडाउन इन प्रोसेस, यानी कि आपका जो प्रोडक्शन प्रोसेस है वो रुकेगा नहीं। क्यों? क्योंकि आप जो है उसको तुरंत के तुरंत जो है आप फुलफिल कर रहे हो। Increase effectiveness and efficiency and overall reduce the total cost. Total cost भी क्या होगी, रिड्यूस होगी। Advantage of kanban. Clear. तो अब यहाँ पे हम टाइप ऑफ kanban की बात करें तो यहाँ पे ब्रॉडली दो टाइप के kanban जो है इंपॉर्टेंट होते हैं। पहला होता है प्रोडक्शन kanban जिसको हम पी kanban कहते हैं, और दूसरा होता है ट्रांसपोर्टेशन kanban यानी कि टी kanban. तो प्रोडक्शन kanban यानी कि पी kanban जब भी किसी को रिसीव होता है तो इसका मतलब उसको समझ जाना है कि फिक्स्ड अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट जो है वो वर्क स्टेशन तक जो है प्रोड्यूस करना है। A P kanban when received Authorize the work station to produce a fixed amount of product. अब सपोज करिए कि वेयर हाउस में आपने प्रोडक्ट बना के रखा है तो कस्टमर ने डिमांड कर लिया तो वेयर हाउस में 10 यूनिट चला गया, कस्टमर लेके चला गया। तो अब जैसे ही वर्क स्टेशन में 10 यूनिट खत्म हुआ तो वर्क स्टेशन क्या करेगा, पी kanban जो है manufacturing डिपार्टमेंट को भेज देगा। तो पी kanban मिलते ही manufacturing डिपार्टमेंट समझ जाएगा कि उसको 10 यूनिट बनाने हैं। तो दैट इज पी kanban यानी कि production kanban. The P Kanban is carried on the container that are associated with it. तो कंटेनर होता है उसमें लिख दिया जाएगा कि 10 यूनिट प्रोडक्ट ए का जो है बिक गया है, तो खाली बिन जो है उस kanban card के साथ पहुंच जाएगा। kanban card जैसे ही पहुंचेगा manufacturing डिपार्टमेंट के पास, तो manufacturing डिपार्टमेंट उस kanban में जो इन्फॉर्मेशन है और जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट उतने अमाउंट पे बनाकर फिर से वेयर हाउस में पहुंचा देता है। वहीं पे दूसरा क्या है, ट्रांसपोर्टेशन kanban यानी कि T Kanban. T Kanban authorize the transportation of the full container to the downstream work station. तो टी kanban मतलब कि ये ट्रांसपोर्टेशन kanban है, यानी कि manufacturing ने प्रोडक्ट बना दिया और जो है उस बिन में रख दिया है, तो अब वो वहाँ से वर्क स्टेशन तक या, या फिर वेयर हाउस तक कैसे पहुँचेगा, तो वो टी kanban का यूज़ किया जाता है। यानी कि वहाँ पे बताया जाता है कि प्रोडक्ट बन गया है, इसको ट्रांसपोर्ट करिए। तो that is T Kanban. The T Kanban is also carried on the containers that are associated with the transportation to move through the loop again. तो टी kanban जो है हमेशा कंटेनर के साथ अटैच कर दिया जाता है। वहीं पे आज के टाइम पे जो है क्या है, ये प्रोडक्शन और जो ट्रांसपोर्टेशन kanban है इसको डिजिटलाइज कर दिया जा रहा है। तो वो क्या हो जाता है, ई kanban. ई kanban यानी कि online Kanban help distribute team to see project detail without having a take a photo of physical Kanban board. तो यहाँ पे क्या होता है कि ई kanban में ऑनलाइन kanban हो गया, यानी कि आपको जो है वो फिजिकल जो फोटो लगा होता है, मैनुअल kanban board लगा होता है, उसको फोटो लेने की जरूरत है, उसको देखने की जरूरत नहीं है। आप जो है इलेक्ट्रॉनिक kanban यानी ऑनलाइन kanban देख लोगे, आपको पता चल जाएगा कि आपको ट्रांसपोर्ट करना है कि आपको प्रोड्यूस करना है, फिर आपके पास इन्वेंट्री कितनी है, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको ई kanban के जरिए पता चल जाती है। तो यहाँ पे क्या होता है ई kanban में कि वहाँ पे जो है एक डिजिटल बोर्ड टाइप का होता है, जैसे कि अब सपोज कि ये है तो ऑनलाइन आपको यहाँ पे दिखाता रहेगा। आप ईआरपी हो गई किसी ऑर्गेनाइजेशन की या फिर manufacturing डिपार्टमेंट की ईआरपी हो गई, तो वहाँ पे आपको पता है कि टू डू है, यानी कि आपको A product B product C ये तीन प्रोडक्ट बनाने हैं। तो उसके बाद आप क्या करोगे, बनाना शुरू कर दोगे। तो आपने क्या किया कि आपने वर्क इन प्रोग्रेस यानी कि ए और बी और सी तीनों को बनाना शुरू कर दिया। तो वहाँ पे क्या हुआ कि शाम तक जो है आपने ए और सी प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट सी की दस दस यूनिट बनानी थी, वो दस यूनिट आपने बना ली, लेकिन प्रोडक्ट बी की आप जो है नहीं बना पाए, तो वो वर्क इन प्रोग्रेस हो गया। क्लियर। तो दिन खत्म हो गया, यानी कि प्रोडक्शन प्रोसेस स्टॉप हो गया। अब अगले दिन जब आओगे तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, बैकलॉग हो जाएगा। बैकलॉग हो जाएगा यानी कि आपको पता चलेगा कि कल का कोई काम बचा है कि नहीं बचा है। तो वो ई kanban जो होता है वो आपको इन्फॉर्मेशन दे देगा कि हाँ कल जो आपको ABC में से बनाना था तो आपने ए और सी बना लिया था लेकिन बी नहीं बनाया था, तो बी बैकलॉग में दिखा देगा। जैसे कि आपके कैरी ओवर पेपर होते हैं कि फर्स्ट सेमेस्टर आपने एग्जाम दे दिया तो फर्स्ट सेमेस्टर में एक में बैक आ जाती है तो वो बैक जो है सेकंड सेमेस्टर में जाते हो तो वो बैक दिखाता है कि आपका फर्स्ट सेमेस्टर का एक बैक बचा हुआ है, उसको भी पास करिए। तो सिमिलरली यहाँ पे भी ई kanban आपको क्या दिखा देगा manufacturing डिपार्टमेंट को कि आपका जो है आपको कल बी का प्रोडक्ट बनाना था लेकिन आपने बी वाला प्रोडक्ट नहीं बनाया था, तो आज जो है आपको बैकलॉग में दिखाएगा और आज आपको फर्दर डी और ई और एफ बनाना है। तो इस केस में क्या होता है कि सबसे पहले बैकलॉग वाले को बनाया जाता है, फिर डी ई और एफ पे काम किया जाता है। तो इस तरीके से जो है आप यहाँ पे मॉनिटर कर सकते हैं, जो ऑर्गेनाइजेशन है वो मॉनिटर कर सकता है कि कौन सा काम कब चल रहा है, कितना प्रोग्रेस हो चुका है, क्या बन चुका है, क्या पेंडिंग है। तो ये ई kanban होता है। क्लियर? तो आप आसानी से यहाँ पे जो है मॉनिटर कर सकते हो, मैनेज कर सकते हो। तो टोयोटा जो है has formulated six rules for the application of Kanban. Toyota ने जो है छः रूल जो है वो बनाए थे kanban के यूज़ करने के लिए। वो कौन कौन से थे? सबसे पहले ईच प्रोसेस इशूज रिक्वेस्ट, यानी कि Kanban to its supplier when it consumes its supplies. तो जब भी manufacturing डिपार्टमेंट में जो सप्लाईज होते हैं, जो रॉ मटेरियल होते हैं, जब कंज्यूम हो जाते हैं तो जो kanban है वो रिक्वेस्ट भेजता है किसको? सप्लायर को, कि हाँ हमने ये कंज्यूम कर लिया, हमें और रॉ मटेरियल चाहिए। तो यही तो सिस्टम ही होगा भाई, डिमांड है ना, डिमांड ड्राइवन है। तो जैसे ही मैन्युफैक्चरर ने यूज़ किया वहाँ सिग्नल पहुँच जाता है kanban के जरिए कि हमें और रॉ मटेरियल चाहिए। Each process produces according to the quantity and sequence of incoming request. तो जैसे जैसे क्वांटिटी, जैसे जैसे सीक्वेंस में आ रहा है रिक्वेस्ट, उसी तरीके से जो है प्रोड्यूसेस किया जाता है, प्रोडक्शन किया जाता है। No items are made और ट्रांसपोर्टेड विदाउट अ रिक्वेस्ट। कोई भी जस्ट इन टाइम या kanban के अंदर जो है कोई भी प्रोडक्ट जो है ना ही बनाया जाएगा ना ही ट्रांसपोर्ट किया जाएगा जब तक कि कोई रिक्वेस्ट नहीं आ रहा है। The request associated with an item is always attach to it, यानी कि जो भी रिक्वेस्ट होगा वो जो है हर आइटम के साथ अटैच किया जाता है। Process must not send out defective item to ensure that the finished product will be defect free. तो यहाँ पे जो है आपको इसको भी ध्यान रखना होता है कि जो भी प्रोसेस में प्रोडक्ट होगा वो डिफेक्टिव आइटम को आगे नहीं भेजेगा, क्योंकि डिफेक्टिव आइटम भेज देगा तो वो क्या होगा, प्रोसेस कहीं ना कहीं ब्रेकडाउन हो जाता है। तो डिफेक्ट फ्री हो, इस चीज़ को ध्यान रखा जाता है। And last is limiting the number of pending request makes the process more sensitive and reveals inefficiencies. यानी कि जो पेंडिंग रिक्वेस्ट होते हैं उसको जो है लिमिट करने की कोशिश करें, यानी कि कम से कम रखें। जैसे बैकलॉग ज़्यादा हो जाएगा तो क्या होगा, आप आगे चल के आपकी परफॉर्मेंस पुअर हो जाती है, तो बैकलॉग को कम से कम रखना है। तो ये छः चीज़ें जो है, छः रूल हैं kanban के एप्लीकेशन के लिए जो कि टोयोटा ने फॉर्मुलेट किए थे। क्लियर कि जब भी रिक्वेस्ट आए तभी आप काम करिए, रिक्वेस्ट देना ज़रूरी है और जो है आपको कोई डिफेक्ट आइटम नहीं है पास ऑन नहीं करना है। हमेशा जो है रिक्वेस्ट भेजे तो उस आइटम के साथ एसोसिएट करिए, अटैच करिए और जो भी पेंडिंग काम है उसको कम से कम रखने की कोशिश करिए। Wish you all the best, keep watching.